हाँ भाई जान हम सोच तो रहे थे मास्टर जी लड़के वालों के तरफ पिता जी की पतलून एक बिलांग चोटी कर दो यह ले बाग करते देख लो दस ले लिए जी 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 मिल्कुर सही आज़ रमेश सुरेश चलाब करते क्या है मास्टर जी पिता जी की पतलून एक बिलांग चोटी कर दो अच्छा वो भी दरजी है बीस ले लिए जी पिलकुल पिलकुल मास्टर जी पिता जी की पतलून एक बिलांग चोटी कर दो बीए कर रही है पीस ले लिए देखो जैस आपका है अब यह मास्टर जी पिताजी की पतलू नेक बिलांग केटबरी फाइव स्टार की हर बाइट में है चोकलेट कैरमल और नोगा तो बस खाईए और खो जाई अब यहाँ अब यहाँ तो तूने क्या का मैंने का मुलायम हो गई है हां मेरे कहने का मतलब है कि और भी जादा मुलायम हो गही है अब अहाँ हम दोनों एक ही बात करहें दरहाशएब हम दू बोल रहा है शॉफ मै बोल रहा हूं मुलायम यह तो अंकल आप ही बता ही शॉफ्ट और मुलायम अलग अलग आलग हो तेन अब केटवरी फाइफ स्टार हो गया है और भी सॉफ्ट यानि बुलायम यानि सॉफ्ट यानि रमेश सुरेश अंकल जी के लिए कुरसी छट से ले के आओ चलिया है अंदर ही बैठते हैं वो लागरी के रहा था कि आपने उसके वो किताब देनी है पुरा घर तावर परका कि लागरी के पोटीन चट से आगाई चाट बरी फाइफ स्टार में है चोकलेट कैरमल और नोगा तो खाएए और खो जाएए भाई भाई साब एक्जिट का पे एक्जिट भाई साम मुझे नहीं मानम आप किसी और से पुछ लीजे बीस रुपे वाला बड़ा कैट बरी फाइफ स्टार बड़ी बाइट बड़ा मजा यार रमेश रात को पार्टी में जाएंगे कैसे क्या अब बक्वास कर रहे हो जप लेगरो अब गोचो सुन पिताजी के सुने के बाद चुपके से हुंका क्रेडिट काड लेना तो जब निकाल लेना थे चुपके से उनकी गाडी की चाबी निकाल लेना सुनने अना तो किसी के बाप को भी पिट तुक्लेट, केरमल और नोगा तो खाईए और खाईए और खाईए एक्स्ट्रक कैरे मिल वाला नया कैडबरी फाइट स्टार तो बस खाईए और एक्स्ट्रक हो जाईए अईज और एक्स्टरक कान तो जाईए और तो जाईए और एक्स्टरक फार तो जढ़ी प्रॉब जगवाल मुटा वाल प्रॉब प्रजबग थाइए जग पर फाइए जगिए प्रॉब केटबरी फाइब स्टार में है चोकलेट, कैरमल और नोगा तो खाईए और खो जाईए